हिंदी साहिती की वरिष्ट कथा लेखी का चित्रा मुद्कुल जी की जो लगू कथा है डोमिन का की, वो है तो एक लगू कता पर भारतिय समाज में व्याप्त, छुवा छूत अथ्वा अंटचबलिटी, नामक जो कुप रथा है, उसका बखुबी परदाफाश कर डालती है. क्या आपको पता है, यह जो कहानी है डोमिन का की, चित्रा जी की जीवन से संबंदित एक कथा है. उनका एक इंटर्व्यू जो नोने डिडी न्यूस चैनल के तेजसुनी नामक प्रोग्राम के लिए दिया था, उसका क्लिपिंग, उसका शॉर्ट क्लिपिंग हम याँ दे रहे हैं, और उसमें वो जाहिर करती है कि कैसे उनकी जीवन की वो घटना, उन्हें डोमिन का की कहा कहानी लिखने के लिए प्रेरित करती है, ये कहानी उनके कॉलेज की मैगसीन में छपी थी, तो जाते हैं उस इंटर्व्यू के क्लिपिंग की और, एक घटना में बहुत छोटी से जिक्र करना चाहूंगी, मैं हमेशा जैसे मुंबई से अपने गाउं जाया करती थी, गर्म मीठी होती, तो ये सारी चीजों के बीच में, एक दिन मैंने आंगर में देखा, डोमिन प्रवेश कर रही है, तो मैंने अपनी दादी से कहा, हम आजी पुकारते थे, हमने कहा, आजी आजी डोमिन आई, तो उन्होंने मुझे पास बुलाया, एक चाटा मारा, डोमिन कहा, ये डोमिन नहीं तुम्हेरी काकी लगती है, डोमिन काकी पुकारो इनका, तो मैंने कहा, अच्छा, अच्छा, वो मैं छे साथ साल की बच्ची थी, वो चांटे की वज़े से मुझे घटना याद है, और उसके बाद, ऐसे ही, आंगर में गिट्टियां खेलते हुए, मेरी आजी ने मुझे पुकारा, बिट्या, डोमिन काकी बैठी है, इनको ले जाके टोकनी भर अनाज और ये चार पने थी, और एक इलहा चार रखा है, जाके उनको दे आओ, हमने जाकर रेकर उनको दिया, अनाज छी रग गया, हम उनके आचल में अनाज को समेटने लगे, तो म लेडी आज ही ने फिर पुकारा, हियाओ, इकाकी हिनो, तो मने का क्यूं, क्या हो गया, उनके छूले हिनो, मतलब डोमिन काकी का अनाज गिर गया, तो बली छूना नहीं था इनको, छूयो का है, और एक थपढ़ फिर पढ़ा बाद उपर, और एक गोहार पढ़ी, मेरी और मैंने उनको छूआ, डोमिन काकी को, तो मुझे नहाना पड़ेगा, और काकी यानि बड़ी अम्मा मुझे नहलाएंगी, तो उनको भी नहाना पड़ेगा, तो ये जो, ये संबन्दों के पुकारना एक चीज है, ठीक है ग्रामिन मूलों में, लेकिन आप उसी समय, आप के मन में जो सवाल उठ रहे थे, इसी से कहीं फिर आप थोड़ी विद्रोही हो गई और आपने कहा कि सब वरजनाओं को मुझे तोड़ना है, ये ठाकुर का कुवां जब मैंने पढ़ी ना, तब मैंने उसकी तुलना की, कि किस तरह से जो दलित हैं, वो पानी नहीं भर सकत और डोमिन काकी का उदाहरन याद आया, वही मेरी पहली कहानी थी, जो कॉलेज की मैगजीन अरचना में छपी चित्रा मुद्गल जी की ये जो कहानी है डोमिन काकी, हमारे समाच में प्रचलित, अंटचबिलिटी अत्वा चुवा चूत की और हमारा ध्यान अकरशित करती है ऐसे में हमें ध्यान रखना है कि हमारे इंडियन कॉंस्टिूशन में आर्टिकल 17 में अंटचबिलिटी को बैन किया गया था और वो किया गया था 1950 में और ताजुप की बात है कि 1950 में इंडियन कॉंस्टिूशन ने जब अंटचबिलिटी को बैन किया उसके बाद इतने साल हो गए अब भी भारत के कई शेत्रों में अनटचबिटी अत्वा चुआ छूत की जो कुप रथा है वो आज भी प्रचलित है ऐसी चूटी-चूटी कहानिया, डोमिंका की जैसी चूटी-चूटी कहानिया हमें याद दिलाती है कि हमें मानो को मानो की समान देखना चाहिए, समानता के भाव से देखना चाहिए हम जहाँ एक और जानवरों को अपनी इतने पास रखते हैं तब किसी दूसरे मनिश्य से हम कैसे इस प्रकार के बरताव कर सकते हैं कहने को तो डोमिन का की चित्रा मुद्गल जी की एक लखू कता है पर हमारे समाज की कुरीतियों का वबखू भी परदाफाश करती है और उससे जुड़ी तमाम विसंगतियों खास कर चुवाचूत की समस्या कैसे घर और घर के वातावरन से इन कुरीतियों का प्रभाव बच्चों पर पड़ता है ये कथा चित्राजी की जीवन से सम्बंदित है तभी वे कहती हैं विद्रो, संगर्ष और कायरता का वातावरन मनिश्यों को घर के वातावरन से ही मिलता है चित्राजी स्वयम एक संपन परिवार में जन्नी, सुक सुविधा में पड़ी लेकिन समाज में निम्न जाती के लोगों के प्रती जो बरताव देखा, उससे उनका मन विचलित हुआ वे मन से विद्रोही बनी और इन सभी कुरीतियों के विरुद उन्होंनी अपनी रचनाओं में आवाज उठाई यहां डोमिनका की कहानी में भी दोन समुदाई के एक्स्त्री के प्रती सवर्न वर्ग के लोगों का बरताव देखा जा सकता है दो तमाचे उस छोटी सी लड़की को दो अलग-अलग सत्य सिखा जाती है पहला तमाचा उसे क्यों लगा था कहानी के उस अम्श की और जाते हैं तभी उसकी नजर दहलीज पार कर आंगन में घुस्ती हुई दो मिन पर पड़ी दो मिन अटारी पर बनी टट्टी और आंगन से लगे नदर्वा को साफ करने आई थी खटोले से लगी खड़ी वह उचप कर जिल्लाई ददिया ददिया देखो दो मिन आई है चुटकी में दबी मिर्च छोड़ दादी ने तड़ाक से उसकी गाल पर तमाचा जड़ा कब सीखेगी मान टान ऐसे बुलाते हैं बड़ी बुडियों को रिष्टे में रतनी तेरी काकी लगती है काकी दो मिन काकी कहा कर इसे समझी इस तमाचे से छ़ साल की उस चूटी सी लड़की ने क्या सीखा यही ना बड़े बुडों की इज़द करने चाहिए दो मिन को दो मिन नहीं दो मिन काकी बुलाना चाहिए ओके अच्छी बात है लड़की समस्दार थी अगली बार जब डोमिन को देखती है तो वो क्या करती है उसकी आँखों से भल-भल आसूं चुने लगे बिना मारे भी तो गलती सुधारी जा सकती थी उसे क्या मालूम कौन उसका क्या लगता है क्या नहीं हफ्ता बीद गया फिर से डोमिन काकी से सामना हुआ हम उम्रों के साथ वहां आंगन में गिटक खेल रही थी नजर पढ़ते ही उसने मुस्कुरा कर हाथ जोड़ दिये प्रत्युत्तर में डोमिन काकी ने दोनों हाथ उठा उसे असेसा दोबिन भी खुश आशीश देती है अब दूसरे तमाचे क्यों राते हैं दूसरा तमाचा क्यों लगता है क्योंकि उसके हाद से अनाच गिर गया था क्या इसलिए लगता है क्या इसलिए लगता है उसे तमाचा कि उसने सावधानी नहीं बरती नहीं, उसे तमाचा इसलिए लगता है कि उसने जाने अन्जाने उस डोमिन को छू लिया देखो क्या सीख दे दिया बुजुर्गों ने एक तरफ दोमिन को काकी बुला कर उसका आधर करने को खहते हैं वही दूसरी और उसे चूने मात्र से गंगाजल चुड़कते हैं स्नान करवाते हैं फिर भी दादी का गुसा कम नहीं होता देखी वो क्या क्या करती है तोकनी जमीन पर तिकां वहाँ अनास बटोरने में डोमिन काकी का हाथ बटाने लगी अचानक जपटती हुई सी दादी आई और उसके गाल में तमाचा जड़ चिल्लाई बेशवूर मुरक छू लिया तुने रतनी को उसकी सिसकन की उपेक्षा करती हुई दादी उसे नहान घर की और खीच ले गई और वही से उन्होंने बड़ी काकी को पुकार कर दोनों के उपर गंगा जल छड़कने और दो बालती पानी स्नान के लिए रख देने को कहा सोयम नहा लेने और उसे नहला देने के बावजूद दादी का गुसा शान्त नहीं हुआ चेतावनी देती हुई सी बोली आइंदा ख्याल रहे बिट्टो रतनी को कुछ भी देने के लिए कहूं तो उपर से कौँच में फेंक देना खबरदार उसे चुना मत शहर से गाव आई उस चूटी सी बच्ची के बाल मन में बड़ों ने एक बड़ा पांठ अत्वा एक नकनसत्य सिखा दिया कि नीची जाती के मनिश्यों को छूना नहीं चाहिए किसी भी हालत में धर्ण ब्रश्ट हो जाता है ये लगु कथा वास्तव में भारत की महा कथा प्रसुत करती है एक मासूम बालिका के दृष्टिकों से हम समझ पाते हैं कि एक व्यक्ति जो दिन रात हमारे लिए परिश्रम करता है काका का की संबोधन से हम उसका और ज्यादा शोशन करते हैं फिर वह अच्छूत कैसे हो गया उसे छोग कर हम अपवित्र कैसे हो गए ये डोम समुदाए उत्तर भारत के उत्तर प्रदेश, बिहार, आधी राजियों में रहती हैं तथा अनुसूचित जाती अत्वा शेडूल कैस के अंदरगत आती हैं डोम पुरिश अधिकामशत मृत देहों का अंतिम समस्कार करते हैं और उन्हें उस समय डोम राजा पुकारा जाता है ये भी उच्छ जाती के लोगों की चाल है काम निकलवाना है अधर टाइचल दे दिया राजा और डोम स्त्रियां सवर्नों के घरों में साफ सफाई का काम करती है ये एक समाज प्रदत कुप रथा है जो इन पर जबरन लाद दी गई है इतने कठिन परिश्रम के बाद भी इनको मिलता क्या है बासी खाना और दूसरों का जूठन प्रशस्त एड़ित्त अरी चित्तरा मुद्गुल दे युरी चर्रीय कथा डोमिन कांकी नमने इंदियन समुहतलों लोग्लों तेट्टाय कीडवलकम तोट्टु पूडाईमा अधने हैलाइटीन ओरु स्टोरियान इद अवरण जीविदोवायट रुलेट्टु डान, अवरण लाइफ इलिप, अवरण फैमिली वेंगिर हाई क्लास फैमिली आरुनू अवरण खुडुम्पती तन्न नडन उरु सम्पत्तंड पच्छाथल पिलाण, अवरु कोलज डेसल एड़दी उरु स्टोरियान वल्लारे चर्री उरु स्टोरियान पशे उरुवाड कारिंगल तोर्न गान किन्नू मुथ्टशील निन्न रंड अडियान, रंड प्रावश्वमाईट्ट रंड अडि, आ उरु आरु वैसरल लोरु कुड्टी की पिट्टिके उटाई, आ रंड अडियुम् रंड पच्छाथल पिलाण, आ रंड अडियुम् रंड विर्द्केस्त कारिंगल कान, पक्षिया क पिट्टीड मनसिल वरु कॉंफ्लिक्ट आनक रेटीर, आ दियत्ताडी अपड़ाण नमकर घिट्टेल नोको इवड़ा काना, तबी उसकी नजर दहली स्पार कर आंगन में घुस्ती विड डोमिन पर पड़ी, डोमिन अटारी पर बनी, टट्ती और आंगन से लगे न दर् खटोले से लगी खड़ी, वह उचप कर चिल्लाई, ददिया ददिया, देखो दोमिन आई है, चुटकी में दबी मिर्च छोड, दादी ने तडाक से उसकी गाल पर तमाचा जड़ा, कब सीखेगी मानटान, ऐसे बुलाते हैं बड़ी बुडियों को, रिष्ते में रतनी त उस्ट हा करिसे सम्झी, इवड़ं कुट्टिया, मुदर्न दोमिन अर्यत्त नी, दोमिन आल्ला, अवरे पेर रतनी नान, अवरे रसपेक्टोड़ विलिच्चि इल्ल्ला, एंन्न वरंगान, मुद्ध शी अडिचतु, टाउनिल्न नेन्न, सिटी नेन्न, गुट्टि, ग्रामत्तिले बेंदंगल उन्नों अरियाद रुकुट्टि, अरियाद डोमिन, मुदरनवर्य विलिक्किन्न वोले, डोमिन्न विलिच्चदुने, वलिच्चोर अडि उड़ुट्थु, अब आ कुट्टिक्की आवर अडियल निन्न, मनसिलाई, मुदरनवरे डोमानिक नौन अगर, पिनीड आ, कुट्टि अदर पाली के इंजेल, पिनीड डोमिन्न काकी अकानमब, एंदाने चेदाद दानों कोईगन है, उसकी आँखों से भल-भल आसूं चुने लगे, बिना मारे भी तो गलती सुधारी जा सकती थी, उसे क्या मालूम कौन, उसका क्या लगता है, क्या नहीं, हफ्ता बीद गया, फिर से डोमिन्न काकी से सामना हुआ, हम उम्रों के साथ, वहाँ आंगन में गिटक खेल रही थी, नजर पढ़ते ही, उसने मुस्कुरा कर हाथ जोर दिये, प्रत्युत्तर में डोमिन्न काकी ने दोनों हाथ उठा, उसे असे बंखर एशा, अधे एकुट्टी, अब इसमुदिरनवर विर्वाई एकुट्टीड मोओ mechanism, उसे और प्राय विल्वरे बहुमानिकनां, पेर लल्ल विलिक्केंदेदे, काकी चर्त्विलिक्केनां, अधे मुदिरनवर दन्न, पिन्नीड आस्तरिये अन्यों वर्यादे, उन पारीचे एविच्चोंट वोई, बाद्रूम्ले कुण्डूई, गंगा जलम तळिकिन्नू, कुलिपिकिन्नू, रंडवीरूम पुलिकिन्नू, तो रंडवीरूम कुलिच्ची एविजिन्ट्वूम् शांधमावं दिल्ला मनसु अप इदिल निन्न इउरी रंडामत्त आडियल निन्न आँ खोच्चु गुट्टी एंदान मनसला केंड़ु मन्षर अल्लाम उजुपोले अल्लाम, मन्षर चलमन्षर अगत्ती निरुत्त अंडवरानु चलमन्षरे नमलु बाह्यमायट आडंबरतनी मेंडिकांकीन जरुत्त रस्पेक्ट्टोड़ विलिक्यन पक्षयावरे तोडाम बाडिल्ला उरिकारनोशालु मुद्धशीय दान परन उडगकनदु भक्ष्नमों, धान्यमों, एंधंगले कुड़कान उनकी मोली निरुणे उड़ुत्त अगरु इदो नमड़ इंडियन सोसाइटीले विल्यय, यास्ट सिस्टत्तिले विल्यय विल्यय विबत्त आरुनु 1950 ले अबोलिशी इद अंटच्च पिलिट्टी आन, नमड़ इंडियन कोंस्ट्यूशन, 1950 ले तन्न, आर्टिकल्स 17 नदद, अबोलिशी इद तोंड़ु पक्षे इन्नुम् नमड़ समूहत, अदु पलसलत्तुम्, इंदियले पलसलत्तुम्, अदु प्राक्टीस हे इन्नु अपई, इदिन्दे कुड़ वरी इंटर्व्यू, चित्रामुद्गल्जी, रंडु वर्शं मुम्ब कोड़त्त दान, अवरक्क्क साइथे अकैडमी विन्चे दप्पम, एड़त्त इंटर्व्यू आन, डिडी न्यूसले वन्ने, अदु इपड़ तर्यांपच्चिदिल अपई, आपई, इंटर्व्यू ले नोकू, अवरे ख्लियरायट्ट परेनू, आइंटर्व्यू निंक्क समयंगित्तमा, फुल्लायट्ट कानुवा, अवरी परेना, अवरे वेल्ये, वेल्ये, संपत्त्तोल एरु कुडुमपत्ती जैंचे वरायरु, अपई, अवरे खू अपई, नमड़ समुवत्ती नडखने ईए, वेल्ये, पोल्लात्तर, उरु वशत्त्त, रस्पेक्ट्टे एणोन वरे, अधि नडिक्की जेएनदु, मरु वशत्त्त, अवरे तोडाने वाडिल्यू, अवरे इंगिनन मोळी इन्न, अदु, पडगीय भक्षन सानंगलान इ पड़े पेट्टेवरु समुधायवान। बिहारल अवरे मिक्क्योअरु मोला वोंड़ उन्डाकिन वस्त्तुकल उन्डाकिनन गेट्चपरी आण।, इमोला मोर्रम उन्डाकिन उन्डाकिन आवरे केट्चपरील्यू, अब उत्तत प्रदेश लिए मेना एट्टुम् इ मुर्द देहंगल समस्केरिकिन दिविरान आ समेत्थि विरे डोम राजा एनन विलिच्ची विशेशिदिक्यो अवर कोरु उन्नग स्थानां कोड़को अब इपावगट जनम अदु डोम राजा एननन केक्कमं विल्लिया आवेशत तुरूडिया जोली चेहिये अदु कालागालंगल मुर्द देहंगल कोड़ अधने देहिप्पिकिनन जूली इपूटरान चेहिद नदु बारानसील अधने वेल्लिया एरिया उन्दे मुर्द देहंगल समस्केरिकिन दु अब आगिने इए डोमिन काकी उड़ी जर्वीय काधेयान। नोको वरी रंडु पेज़ लूळी मिक्किनन वरु काधेयान। तुशे नम्मण समोती नड़कनन वरी वनाजारतने वलरे व्यक्तमाई तोरंद गाटटवियान। इए लेखीगा इए एवित्तवारी परहे होंड़ाई अधना अम्न किट्टी आडियान। अवरक्क पिन्नीड 6 वैसी 7 वैसी किट्टी आडियान। कोलजी लाइफिले वरे उरु कधैयर दाम्परणपुम् आधिय मनसी वनदी उरु एपिसोड आणि लाइफिले। प्रेम्चन्दन कथा सम्राटी इन्दी साहिकेतले आधियान। अधियात्ते निया ठाकुरका कुवां एन्ना वरु स्टोरी वल्लरे इंस्पाइरिंगान। इदेवोल केनर उन्डु, केनरी इन्न, ताना जाधिकार्क वेल्लां गुडिकेयां पाडिले। इदेवोल उन्डु, केनरी एडित्त दारीड वीडन मुट्टत्त वोन्डवोल। अधिले, कोर्च्चु वीड अप्परत्त थामसीकिनन, अन्य जाधिकार्क, ताना जाधिकार्क, वेल्लां गोरां पाडिले। अगने इए उरु कोण्फिलिक्टी कुट्टीड मनसी वळरेगें, इजमीन्दारी सिस्टम, इफ्यूडल सिस्टम, इजाधि वेवस्ता, हाई कास्ट, लो कास्ट, इदेंदे एक्के एदरे, अवरवरड लेखनंगल्ले, एजित्तिल्यु प्रधिविली चिरुट्टुन नवस्कार तेजस्विनी में आप सभी का स्वागत है समाज में जब कुछ दरकता हुआ सा महसूस होने लगे, जब चेहरों से नकाब हटने लगे, जब विरोधभास सतह पर आ जाएं, तो व्यक्ति लेखक हो जाता है कोई कहानी जन्म लेती है, कोई उपन्यास जन्म लेता है और ऐसा ही कुछ हुआ हमारी आज की तेजस्विनी के साथ, और वो बन गई हिंदी साहित्य जगत का एक बहुत बड़ा हस्ताक्षर, जिनने हाल ही में साहित्य अकैडमी पुरसकार से सम्मानित किया गया है हिंदी की चानी मानी साहित्यकार लेखी का चित्रा मुद्गल हैं हमारी आज की तेजस्विनी हिंदी साहित्य के मौजूदा दौर में चित्रा मुद्गल एक सम्मानित नाम है जिनकी रचनाओं में हाश्य पर पड़े लोगों के सरोकार है आधुनिक समय की महिलाओं के विमर्ष है और मध्य वर्ग की जिंदगी की मजबूरियां है इनकी रचनाएं इनके जीवन के तमाम तजुर्बों का दस्तावेज है युवावस्था के बागी तेवर के चलते शानो शौकत का जीवन छोड़कर उन्होंने कठिन रास्ता अपनाया मुंबई प्रवास के दौरान श्रमे कांदोलन से जुड़ी और घरेलू महिला कामगारों के हक की लड़ाई लड़ी चित्रकला में गेरी अभीरुची रखने वाली चित्रा मुद्गल की 13 कहानी संग्रें तीन उपन्यास, तीन बाल उपन्यास, चार बाल कथा संग्रें, पांच संपादित पुस्तके प्रकाशित हो चुकी है उनकी अंग्रेजी में हाइना एंड अदर शॉर्ट स्टोरीज को खासी प्रशंसा मिली है उपन्यास आवा के लिए 2003 में व्यास सम्मान से उन्हें सम्मानित किया गया उनका ये उपन्यास आठ भाशाओं में अनुवादित हो चुका है पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सुपारा पर 2018 की साहित्य अकादमी सम्मान से सम्मानित चित्रा मुद्गल है हमारी आज की टेजस स्विनी